नमस्कार, The Followup देख रहे तमाम दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। हिंदुस्तान में युवा बीमारी से कम और सड़क हादसों की वजह से ज़्यादा मारे जाते हैं। ये महज कहावत नहीं है, बल्कि आंकड़े इसकी तस्दीक करते हैं। इस स्टोरी में हम झारखंड में होने वाले सड़क हादसे और जान माल की हानि की चर्चा करेंगे। इसमें आपको झारखंड में बीते 44 महीने में हुए सड़क हादसों की संख्या, होने वाली मौत, सड़क हादसों के कारक और नुकसान पर विस्तृत जानकारी देंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। उम्मीद है कि आप सतर्क होंगे। प्रभात खबर में छपी रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी 2018 से लेकर अगस्त 2021 तक कुल 44 महीनों में झारखंड में दो हज़ार दो सौ तिरासी सड़क दुर्घटनाएं रिपोर्ट हुई। इनमें 1470 लोगों ने अपनी जान गंवाई। इन सड़क हादसों में 1395 लोगों ने गंभीर या आंशिक रूप से जख्मी हुए। महज 44 महीनों में इतनी बड़ी संख्या में जनहानि वाकई चिंताजनक है। गौरतलब है कि अधिकांश हादसे ओवर स्पीडिंग की वजह से हुए, जिसमें युवा वर्ग के लोग ज़्यादा शामिल होते हैं। सवाल ये भी होगा कि किन वाहनों से सबसे ज़्यादा हादसे होते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि दो पहिया वाहनों से सबसे ज़्यादा सड़क हादसे होते हैं। जनवरी 2018 से अगस्त 2021 के बीच दो हज़ार दो सौ तिरासी सड़क हादसों में से 735 हादसों के लिए दो पहिया वाहन जिम्मेदार थे। चार पहिया वाहनों से 416 सड़क दुर्घटनाएं हुई। ट्रक और ट्रॉली से तीन सौ उनचास सड़क दुर्घटना हुई। ऑटो और ट्रैक्टर के जरिए चौहत्तर सड़क दुर्घटना रिपोर्ट हुई है। दो पहिया वाहन से ज़्यादा दुर्घटना है। इसकी वजह है दोपहिया वाहनों की आसान उपलब्धता। मौजूदा समय में स्कूल गोइंग बच्चे और बच्चियों तक के पास दोपहिया वाहन है। उन्हें ट्रैफिक नियमों की जानकारी नहीं होती है, परिपक्वता का अभाव होता है, बिना लाइसेंस वाहन चलाते हैं, इसलिए ट्रैकिंग भी मुश्किल होती है। दो पहिया वाहन में ओवर स्पीडिंग भी अहम कारक है दुर्घटना का। किस तरह की सड़कों पर सबसे ज़्यादा हादसे होते हैं, हमारे पास इसका भी आंकड़ा है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सीधी सड़कों पर सबसे ज़्यादा हादसे होते हैं। बीते 44 महीने में सीधी सड़क पर 1510 सड़क हादसे हुए हैं। घुमावदार सड़कों अथवा घाटी पर 211 सड़क दुर्घटना रिपोर्ट हुई है। टी जंक्शन वाली सड़कों पर 102 हादसे रिपोर्ट हुए हैं। ब्रिज पर 42 सड़क दुर्घटना रिपोर्ट की गई। आमतौर पर लोग मानते हैं कि घुमावदार या घाटी वाले इलाकों में सड़क दुर्घटना होती है, लेकिन ये सच नहीं है। सीधी सड़कों पर सड़क दुर्घटना की संख्या ज़्यादा है। इसकी वजह यह है कि सीधी सड़कों पर दाहिने या बाईं ओर जुड़ती छोटी सड़कें, अक्सर यहाँ कोई साइन बोर्ड नहीं लगा होता, चालक को पता नहीं होता कि आगे से कोई रास्ता मुख्य सड़क से जुड़ता है। यही तकनीकी खामी हादसों की वजह बनती है।
हादसों के कारणों की बात की जाए तो over speeding, drink and drive, rash driving, traffic नियमों का उल्लंघन और ड्राइविंग के वक्त स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना सड़क हादसों की प्रमुख वजह है। आंकड़ों के मुताबिक बीते 44 महीने में ओवर स्पीडिंग की वजह से चार सौ उनतीस, शराब पीकर गाड़ी चलाने से तिरपन, रैश ड्राइविंग से तिहत्तर, लाल बत्ती जंप करने से 40 और ड्राइविंग के समय मोबाइल इस्तेमाल करने से 50 सड़क हादसे हुए हैं। ये ऐसी वजह है जिसे अवॉइड किया जा सकता है, लेकिन लोग लापरवाही बरतते हैं और सड़क दुर्घटना में अपनी कीमती ज़िंदगी गंवा बैठते हैं। इससे कैसे बचा जा सकता है? इसका जवाब और अमल दोनों ही आसान है। ट्रैफिक नियम द्वारा तय गति सीमा में ही गाड़ी चलाना चाहिए। यदि दो पहिया वाहन चलाते हैं तो हेलमेट का प्रयोग करना ना भूलें। पीछे बैठने वाले व्यक्ति भी हेलमेट जरूर पहनें। चार पहिया वाहन चलाते समय सीट बेल्ट का इस्तेमाल जरूर करें। चालक के बगल वाली सीट पर बैठने वाले व्यक्ति भी सीट बेल्ट जरूर लगाएं। ट्रैफिक नियमों का पालन करें। रात को गाड़ी चलाते समय डीपर का इस्तेमाल करें। हेडलाइट के ऊपरी हिस्से में स्टिकर अथवा टेप का इस्तेमाल करें यदि आप रात को ड्राइविंग कर रहे हैं। लाइसेंस जरूर बनवाएं। नाबालिग बच्चों को वाहन चलाने देने से परहेज करें। उम्मीद है कि आप इन बातों को, इन आंकड़ों को ध्यान में रखेंगे और इसमें सुधार भी करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ज़िंदगी बचाई जा सके। फिलहाल वक्त है विदा लेने का। सहयोगी ऋषभ गौतम के साथ मैं Suraj Thakur, the follow up, Ranchi.
Vivekananda Vidya Mandir school एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The follow up dot in. Like, share, and.